नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग। मैं Avinash Yadav अयोध्या से फार्मर the journalist के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आज आप सबको बताऊंगा कि अपनी सरसों की खेत में दूसरी सिंचाई कब करें। सामान्य तौर पे होता क्या है किसान भाई, हम पहली सिंचाई के विषय में आपको पहले ही बता चुके हैं। अगर आपको जानकारी ना हो तो हमारा वीडियो देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जा करके। दूसरी बात है कि सरसों जो होता है उसमें सिंचाई का बहुत महत्व होता है। यदि आपको अच्छा उत्पादन लेना हो तो सिंचाई उसमें बहुत बड़े मायने रखती है। होता क्या है कि पहली सिंचाई दोस्तों हम जब कर देते हैं, क्योंकि होती है सरसों में दो ही सिंचाइयाँ मेन होती हैं। पहली सिंचाई होती क्या है, फूल बनने से जस्ट पहले ही हम कर देते हैं, वो सिंचाई हम कर चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारे 50% फ्लावर जो होते हैं वो बन करके इसमें फलियाँ भी आना स्टार्ट हो गई हैं, आप देख सकते हैं। और कुछ फ्लावर अभी बन नहीं रहे हैं। इसमें क्या होता क्या है कि सरसों का नेचर है कि इसमें ब्रांचिंग होती रहती है, फलियां बनती रहती है निचले हिस्से में और ऊपरी हिस्सों में फ्लावरिंग भी आती रहती है, मतलब सब अवस्थाएं इसमें साथ में ही चलती हैं। तो होता क्या है, जब ये सरसों इसमें अगर जल की मात्रा कम हो जाती है उस समय फ्लावरिंग स्टेज पे या जब फली बन रही हो उस समय अगर स्ट्रेस में आ गया पौधा तो उत्पादन में भारी गिरावट देखी जा सकती है। तो उसके लिए करना क्या है कि आपको समय से सिंचाई करते रहना है। और पहली सिंचाई करने के बाद जब आप दूसरी सिंचाई करने के लिए आप देखते हैं कि जब आपकी जो सरसों की में 50% फ्लावरिंग हो करके उसमें फलियां बनना स्टार्ट हो गई हो, तब वो सर्वोत्तम समय माना जाता है सिंचाई का। सिंचाई करने से पहले आपको करना क्या है कि आप पहले अपने खेत पे जाइए, वहाँ के जो मिट्टी है उसमें देखिए, उसमें देखने के लिए नमी कैसी है। आप देख सकते हैं जिसमें नमी बहुत कम है, सिंचाई के लायक हमारी खेती हो गई है। क्योंकि होता क्या है, कहीं कहीं पे होती है कि जो मिट्टी होती है वो बहुत ज़्यादा सूख जाती है तो वो मतलब पौधा स्ट्रेस में आ जाता है, मतलब उसमें जल की कमी हो जाती है, तो बहुत ज़रूरी होती है उस समय सिंचाई करना। तो इसके लिए आप करें क्या, जब आपकी नमी कम हो गई हो सिंचाई के लिए बहुत उत्तम है, तो नमी जब कम हो जाए तो जाकर के आप सिंचाई करना स्टार्ट कर दें। होता क्या है, सिंचाई करें लेकिन एक बात ध्यान रहे, उसमें जो पहले से आप क्योंकि सिंचाई करते से आप पहले से जो क्यारियाँ बनाए हो या उसके लिए नालियाँ बनाए हो तो उस माध्यम से करें। नहीं तो देखा क्या जाता है, यदि आप फ्लावरिंग आपकी हो गई 50%, आप जब सिंचाई कर रहे हैं तो उसमें यदि आप बहुत ज़्यादा पानी भर दिए तो पानी भरने की वजह से क्या होता क्या है, उसमें ऑक्सीजन लेवल जो होता है वो कम हो जाता है, क्योंकि पानी का नेचर होता है लेयर बना लेता है। ऑक्सीजन लेवल जब कम हो जाएगा तो पौधे जो होते हैं पीले पड़ने लगते हैं, मतलब न्यूट्रिएंट सही प्रकार से वो अपटेक नहीं कर पाएंगे। तो ध्यान रहे कि सिंचाई टाइम से करना है, बहुत हल्की सिंचाई करना है। सिंचाई करने के लिए आप क्यारी बीज से सिंचाई करिए। और दूसरी बात, सिंचाई करने के बाद में आप उसमें कुछ थोड़े ही दिन बाद जब उसमें घुसने लायक हो जाए उसमें आप थोड़ा सा यूरिया या आप उसके नाइट्रोजन का भी उसमें डोज दे सकते हैं, या बोरेक्स भी दे सकते हैं, बोरान जिसमें हो उससे भी आप अपना उत्पादन बढ़ा सकते हैं। क्योंकि यूरिया की देने से होता क्या है, इसमें ब्रांचिंग भी साथ में होने लगती है और साथ में फ्लावरिंग और पॉट फॉर्मेशन हर एक स्टेज साथ में चलता है। तो उसमें जब अगर थोड़ा दे देंगे, जो बढ़वार में कमी रहती है वो भी पूरा हो जाएगी। सिंचाई के बाद ध्यान रहे, सिंचाई के पहले ये सब नहीं देना है, नहीं तो ये सब न्यूट्रिएंट जो होते हैं वो लीच कर जाते हैं नीचे को, तो इससे आपका जो होता है न्यूट्रिएंट लॉस हो जाता है। तो सिंचाई समय से करें और हल्की करें और देख लें अगर मॉइस्चर की कमी हो गई हो तभी करें। तो ये सिंचाई के लिए बहुत ही सर्वोत्तम समय होता है। यदि आप बहुत ज़्यादा सिंचाई कर दिए या भर भी गया तो होता क्या है, इसमें फंगल इन्फेक्शन होने लगता है, ये तमाम प्रकार के इसमें जो रोग होने लगते हैं। तो इससे क्या होता है, आपका तब भी पौधा स्ट्रेस में आ जाएगा, क्योंकि उस समय मान चलिए आपका जब ये वेजिटेटिव ग्रोथ हो करके जब ये होता है रिप्रोडक्टिव ग्रोथ पे पौधा चल रहा है, अगर रिप्रोडक्टिव ग्रोथ के समय आपको अगर स्ट्रेस में आ गया पौधा तो निश्चित ही उत्पादन में कमी आ जाएगी, क्योंकि जितना वो एनर्जी आपको देना है उत्पादन में उसके रिप्रोडक्शन के लिए, वो एनर्जी उसमें डाइवर्ट हो जाएगी डिजीज और उससे लड़ने के लिए जो इंसेक्ट लगा रहेगा, तो उससे आपका उत्पादन जो होता है गिर जाता है। तो उस समय आपको ध्यान रहे, यदि आपको कोई इसमें जैसे माहू कीट बहुत ज़्यादा लगता है तो माहू कीट से बचने के लिए पहले से आप तो व्यवस्था करिए, या लग जाए तो तुरंत आप दवाओं का स्प्रे करते रहिए, क्योंकि होता है कि उस समय अगर पौधा आपका स्ट्रेस में आ गया तो उत्पादन आप बढ़ा नहीं सकते हैं। चाहे कितनी बढ़िया आप वैरायटी ला के बो दीजिए, चाहे कितना आप मैनेजमेंट कर लीजिए, लेकिन लास्ट समय आपका पौधा स्ट्रेस में नहीं आना चाहिए। तो ये जानकारी दोस्तों आपको कैसे लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं, और ऐसी इंटरेस्टिंग जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तथा कमेंट में ये जरूर जवाब दें कि किसान भाई आप अपने सरसों में दूसरी सिंचाई कर चुके हैं या नहीं, या जो कर चुके हैं आप उनका प्रभाव देख सकते हो, या आप जब फसल काट लें तो कमेंट में ये ज़रूर बताएं कि दूसरी सिंचाई के बाद हमारे उत्पादन में कितनी बढ़ोतरी हुई है। धन्यवाद दोस्तों।